Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 11th chapter number 4 animal kingdom के NEET previous years question. इस चैप्टर के अंदर हम लास्ट 33 ईयर्स के अंदर क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि टोटल 164 क्वेश्चन है। अब सभी क्वेश्चन एक ही वीडियो के अंदर कंप्लीट नहीं हो सकते, इसलिए इसके टू पार्ट्स आएंगे। आज के हम पार्ट के अंदर टोटल 61 क्वेश्चन, जो फर्स्ट 61 क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सेकंड जो पार्ट है वो बहुत ही जल्द हम लेकर आएंगे। इसके अलावा हमारे लगभग सभी चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, जहां पर हमने NEET previous year question chapter wise करवाए हैं। अगर आपने अदर चैप्टर नहीं देखे तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हो। बट अगर आप NEET की तैयारी कर रहे हो और आपको Biology एंड Chemistry के नोट्स चाहिए pure ncert based with NEET previous year question chapter wise, तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा जो टॉपिक है वो है basis of classification. Question number first है neet 2019 का क्वेश्चन पूछा गया है, कंसिडर द फॉलोइंग फीचर। हमें यहाँ पे फीचर दिए गए हैं ए बी सी में। पहला फीचर है organ system level of organisation, second है बायलैटरल सिमेट्री एंड सी है true coelomate with segmentation of the body. Okay, आगे लिखा है select the correct option of animals group which possess all the above characteristics, यानी हमें वो बताने जिनके पास ये सभी कैरेक्टर्स प्रेजेंट होने चाहिए। ओके, ऑप्शन देख लेते हैं, Annelida Mollusca Chordata, Annelida Arthropoda and Chordata, Annelida Arthropoda and Mollusca, Arthropoda Mollusca and Chordata. अब organ system level of organisation हमें एनालिडा, मोलुस्का, कोडेटा और आर्थ्रोपोडा चारों के अंदर मिलती है। ओके, बायलेटरल सिमेट्री भी जो हमें सभी चारों के अंदर मिल जाएगी। ट्रू सीलोमेट जो है वो भी लगभग जो है एनालिडा आपके मोलुस्का और कोडेटा आर्थ्रोपोडा ट्रू सीलोमेट भी होते हैं। विद सेगमेंटेशन ऑफ बॉडी, अब ये इंपॉर्टेंट है, जो मोलुस्का है वहां पर साफ साफ ncert लिखती है वो अनसेगमेंटेड है, तो मोलुस्का सेगमेंटेड नहीं है। मोलुस्का यहाँ पे भी सेगमेंटेड नहीं है, यहाँ पर भी ऑप्शन है तो यहाँ पर भी ऑप्शन है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, क्योंकि यहाँ पे एनालिडा, आर्थ्रोपोडा एंड कोडेटा जो है उनके पास ये सभी फोर के फोर फीचर प्रेजेंट होंगे। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। Which of the following animals are true coelomate with bilateral symmetry, यानी हमें ट्रू सिलोमेट बताना और बाइलेटरल सिमेट्री बताना है। Adult echinodermate, Aschelminthes, Platyhelminthes and Annelida. अब सिंपल है, इकाइनोडर्मेट्स के पास जो है एडल्ट के पास में बाइलेटरल नहीं रेडियल सिमेट्री होती है। एस्कलमंथीज ट्रू नहीं आपके शूडोसिलोमेट होते हैं, प्लेटियलमंथीज आपके एसिलोमेट होती है, तो एनालिडा जो होता है वो आपका ट्रू सिलोमेट और बाइलेटरल सिमेट्री का आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है, which one of the following kind of animals are triploblastic. हमसे ट्रिप्लोब्लास्टिक पूछा गया है। फ्लैटवॉर्म्स होंगे, स्पंज होंगे, टीनोफोरा होंगे या फिर कोरल्स होंगे।
अब यहाँ पर जो कोरल्स होते हैं वो किसके अंदर आते हैं, आपके निडेरिया फाइलम के अंदर आते हैं, ये पोरीफेरा के होंगे और टीनोफोरा। प्लेटीहेलमिन्थीज जो होती है वहां से आगे आपके ट्रिप्लोब्लास्टिक मिलते हैं, प्लेटीहेलमिन्थीज से लेकर कोडेटा तक, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ में पूछा गया which one of the following statement about certain given animal is correct, यानी कौन सी जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट लिखी गई है। फर्स्ट है राउंड वॉर्म यानी एस्कलमंथीज आर स्यूडोसिलोमेट बोला गया। फोर्थ में बी में बोला गया मोलुस्का आर एसिलोमेट, सी में बोला गया इंसेक्टा आर स्यूडोसिलोमेट, डी में बोला गया फ्लैट वॉर्म प्लेटीहेलमिन्थीज आर सिलोमेट। अब देखिए फ्लैट वॉर्म्स ए सिलोमेट होते हैं, इंसेक्ट आपके सिलोमेट होते हैं, मोलुस्का भी सिलोमेट होते हैं, तो ये तो सभी गलत हो गए। तो राउंड वॉर्म जो होते हैं वो सिलोमेट होते हैं, स्यूडोसिलोमेट होते हैं, तो यह आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। यहाँ पे बोला गया which one of the following group of animal is bilateral symmetrical and triploblastic. दोनों चीजें होनी चाहिए, बायलेटरल सिमेट्री और ट्रिप्लोब्लास्टिक। यहाँ पे सेकंड फर्स्ट ऑप्शन दिया गया एस्कलमंथीज राउंड वॉर्म, टीनोफोर, स्पंजेस या फिर सीलियंट्रेट यानी आपका निडेरिया। तो सिंपल समझिए जो आपके एस्कलमंथीज होते हैं वो ट्रिप्लोब्लास्टिक भी होते हैं और वहां पर आपको बायलेटरल सिमेट्री भी मिलती है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है metameric segmentation is the characteristics of, यानी मेटामेरिक सेगमेंट हमें किस किस के अंदर देखने को मिलेंगे। ऑप्शन दिए गए मोलुस्का एंड कोडेटा, बी बोला गया प्लेटीहेलमिन्थीज एंड आर्थ्रोपोडा, सी हमें ऑप्शन दिया गया इकाइनोडर्मेटा एंड एनालिडा, एंड डी दिया गया एनालिडा एंड आर्थ्रोपोडा। जो मेटामेरिक सेगमेंट होते हैं वो दो फाइलम के अंदर मिलते हैं, एनालिडा एंड आर्थ्रोपोडा, तो हमारे यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोला गया the animals with bilateral symmetry in young stage and radial pentamerous symmetry in the adult stage belong to the phylum, यानी लार्वा के अंदर बायलेटरल, एडल्ट के अंदर जो है वो हमें रेडियल सिमेट्री देखने को मिलती है। कौन सी फाइलम है, एनालिडा, मोलुस्का, निडेरिया या फिर इकाइनोडर्मेटा, तो वो फाइलम है इकाइनोडर्मेटा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर एट्थ है which of the following animals have the scattered cells with cell tissue grade organization. यहाँ पे जहाँ पे स्कैटर्ड सेल्स होते हैं और सेल टिश्यू ग्रेड ऑर्गेनाइजेशन मिलेगा, कौन सा हो सकता है, स्पंज, हाइड्रा, लीवर फ्लूक या फिर एस्केरियासिस। तो सबसे पहले समझिए यहाँ पर सेल टिश्यू ग्रेड बोला गया, जो स्पंज होते हैं उसमें केवल सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होती है, बट जो हाइड्रा होता है वहां पर टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होती है और स्कैटर्ड सेल्स होते हैं। लीवर फ्लूक के अंदर आपका ऑर्गेनाइजेशन आ जाता है अलग, तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है सिलोम इज फाउंड बिटवीन, जो सिलोम है वो किस किस के बीच में मिलता है, body wall and ectoderm, ectoderm and endoderm, mesoderm and body wall endoderm या फिर मीजोडर्म एंड एक्टोडर्म। तो यहाँ पर जो आपका सिलोम मिलता है, सिलोम इज ए कैविटी, तो वो कैविटी मिलती है between the body wall and mesoderm. तो हमारे यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो आ जाएगा ऑप्शन सी। ये काफी कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन भी था, but most of the time इसी को आंसर बोला गया है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो टेंथ है वो बोला गया besides Annelida and Arthropoda the metamerism is exhibited by, यानी एनालिडा आर्थ्रोपोडा के अलावा किसके अंदर हमें मेटामेरिक सेगमेंट देखने को मिल सकते हैं, मोलुस्का के अंदर, एकेनोसिफेला के अंदर, सिटोडा के अंदर या फिर कोडेटा के अंदर। तो जो कोडेटा है उसके अंदर भी हमें मेटामेरिक सेगमेंट देखने को मिल सकते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स। अब यही हमारे दो ही टॉपिक, अब यहाँ से सारे क्वेश्चन यही इसी टॉपिक से बनेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 11 है, bilateral symmetrical and acoelomate animal are exemplified by. NEET 2020 का क्वेश्चन है, पूछा गया है कि बायलेटरल होना चाहिए और एसिलोमेट होना चाहिए, कौन सा हो सकता है? टीनोफोरा, प्लेटियलमंथीज, एस्कलमंथीज या फिर एनालिडा। तो सबसे पहले बात करते हैं एसिलोमेट आपके कौन से हो सकते हैं और बायलेटरल सिमेट्री कहाँ पर हो सकती है। तो सिंपल है, वो आपके प्लेटीहेलमिन्थीस के अंदर हो सकते हैं एसिलोमेट, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन नंबर 12 है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बोला गया match the following column and select the correct option. हमें मैच द फॉलोइंग कॉलम करने हैं। यहाँ पे बोला गया कॉलम 1 में 16 to 15 pairs of gill slit, heterocercal, caudal fin, air bladder और पॉइजन स्टिंग। सबसे पहले 16 to 15 pair of gill slit हमें किसको मिलेंगे? साइक्लोस्टोमेटा के अंदर मिलेंगे, साइक्लोस्टोम्स के अंदर मिलेंगे। काउडल फिन जो है वो काउडल फिन हमें कहाँ पर मिलेंगे? वो मिलेंगे हमें कॉन्ड्रियो इक्थस के अंदर। एयर ब्लेडर हमें कहाँ पे मिलती है? ओस्टियो इक्थस के अंदर, इसीलिए उनको कंटिन्यूस जो है वो उनको स्विम नहीं करना पड़ता। और पॉइजन स्टिंग जो है वो हमें मिलेगा ट्राइगोन के अंदर। तो ए जो है वो हमारा सेकंड के साथ जाना चाहिए, बी हमारा थर्ड के साथ जाना चाहिए, सी हमारा फोर्थ के साथ जाना चाहिए और डी हमारा फर्स्ट के साथ जाना चाहिए। अब ऐसा ऑप्शन देख लेते हैं, ए जो है वो हमारा सेकंड के साथ जाना चाहिए, ओके ऐसा एक ही ऑप्शन है, बी हमारा थर्ड के साथ, सी फोर्थ के साथ, डी फर्स्ट के साथ, तो हमारे यहाँ पे आंसर जो बनता है वो बनता है ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन नंबर 13 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 में बोला गया है which of the following statement are true for the phylum Chordata, यानी कोडेटा के लिए बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट कौन सी है। फर्स्ट स्टेटमेंट लिखी गई है in Urochordata notochord extend from head to tail and is present throughout their life. B में बोला गया in Vertebrata notochord is present during the embryonic period only. C में बोला गया central nervous system is dorsal and hollow and D में बोला गया Chordata is divided into 3 subphylum Hemichordata, Tunicata and Cephalochordata. Simple समझिए, सबसे पहले हम बात करते हैं यूरोकोडेटा। यूरोकोडा के, के अंदर ओनली लार्वल स्टेज के अंदर प्रेजेंट होती है। अगर यहाँ पर लिखा होता cephalochordata, in cephalochordata notochord extend from head to tail and present, तब तो ये करेक्ट होती, बट यूरो, यूरोकोडेटा के अंदर केवल लार्वल में होती है, तो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गई। ओके, सेकंड है हमारी in Vertebrata notochord is present during the embryonic period only, ये बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद में वो कार्टिलेजिनस या बोनी के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। Central nervous system is dorsal and hollow, ये बिल्कुल करेक्ट है। Chordata is divided into 3 subphylum Tunicata, Cephalochordata, Hemichordata को एक अलग फाइलम बना दिया गया, वो इसके अंदर आपकी नहीं आती है। सिंपल है। तो यहाँ पर जो हमारे आंसर होंगे वो बी और सी करेक्ट हो जाएगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा option D, both B and C are correct statement. Next हमारा क्वेश्चन नंबर 14 बोला गया match the following column and select the correct option. यहाँ पर वापस से हमें मैच द फॉलोइंग कॉलम जो है वो दिया गया है।
सबसे पहले बोला गया ग्रिगेरियस यानी पॉलीफेगस पेस्ट, फिर adult with radial and larval with bilateral, book lungs और बायोल्यूमिनेंस की प्रॉपर्टी। ये भी neet 2020 का क्वेश्चन है। ग्रिगेरियस पेस्ट आपका कौन सा है? ग्रिगेरियस पेस्ट आपका ncert का लोकस्ट है। ओके, ये करेक्ट हो गया। Okay, adult with radial and larva with bilateral, ये किसके अंदर आता है? ये आता है आपका इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा का एग्जांपल कौन सा है? यहाँ पर एस्टेरियसिस दिया हुआ है, बिल्कुल सही है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नेक्स्ट देख लेते हैं बुक लंग्स। बुक्स लंग हमें किस में मिलेंगे? ये मिलेंगे हमें स्कॉर्पियन के अंदर। और बायोल्यूमिनेंस की प्रॉपर्टी आपको किस में मिलेगी? टीनोफोरा यानी टीनोप्लाना के अंदर। तो अब देख लेते हैं ए जो है वो हमारा जाना चाहिए फोर्थ के साथ, ऐसा केवल ओ की ऑप्शन है। बी हमारा फर्स्ट के साथ, सी सेकंड और डी थर्ड के साथ हमारे यहाँ पे आंसर बन रहा है ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 15 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 भी वापस मैच द कॉलम है और ये है neet 2019 का क्वेश्चन, यानी इस चैप्टर से जो है वो मैच द कॉलम काफ़ी ज़्यादा है। 2020 में भी 2 आ चुके हैं और 19 में भी आ रहे हैं। तो यहाँ पे बोला गया पीला, बॉम्बेक्स, प्लूरोब्राकिया और टीनिया, और यहाँ पे दिए गए फ्लेम सेल्स, कॉम्प्लेक्स, रेडुला और मेलफिजियन ट्यूबुल्स, यानी एक्सक्रीटरी सिस्टम वगैरह से रिलेटेड कुछ दिया गया है। तो सिंपल है, सबसे पहले हम बात करते हैं पिल्ला की। पिल्ला जो होता है वो किसके अंदर आता है? आपका मोलुस्का के अंदर आता है और यहाँ पे होता है रेडुला प्रेजेंट। तो ए जो है वो हमारा चला जाएगा थर्ड के साथ में। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं बॉम्बिक्स। बॉम्बिक्स जाता है आपका अर्थ्रोपोडा में, मेल्फिजियन ट्यूब्यूल्स। ओके, क्लियर है। ओके, नेक्स्ट आपका प्लूरोब्राकिया। प्लूरोब्राकिया जो आती है टीनोफोरा, वहाँ पे कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं टीनिया प्लेटियलमंथिस, वहाँ पे फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होती हैं। तो ए जो है वो हमारा जा रहा है थर्ड के साथ में, ए थर्ड के साथ में, तो हमारे पास तीन ऑप्शन है। बी जो है वो हमारा फोर्थ के साथ जा रहा है, ऐसे हमारे पास अब एक ऑप्शन बचता है। सी हमारा सेकंड के साथ, डी फर्स्ट के साथ, हमारा आंसर बनता है ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 16 देख लेते हैं। Match the following genera with their respective phylum. यहाँ पे दिए गए ओफ्यूरा, फाइसेलिया, पिंकडेटा और प्लेनेरिया। ओफ्यूरा का हम ब्रिटल स्टार भी बोलते हैं, जो कि आपका जाएगा इकाइनोडर्मेटा के अंदर। नेक्स्ट है फाइसेलिया, जिसको हम पोर्तुगीज मैन ऑफ वॉर भी बोलते हैं, ये किसके साथ जाएगा? हमारा सीलियंट्रेटा फाइलम के अंदर आता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पिंक डेटा, जिसको हम पर्ल ओस्टियर भी बोलते हैं, और ये जाता है हमारा मोलुस्का के अंदर। और प्लेनेरिया की बात करें तो वो जाता है हमारा प्लेटियलमंथीज के अंदर। तो फर्स्ट थर्ड के साथ में, सेकंड फोर्थ के साथ में, थर्ड हमारा फर्स्ट के साथ में और फोर्थ हमारा सेकंड के साथ में। तो अब ऐसे ऑप्शन देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट की, तो फर्स्ट हमारा जाना चाहिए थर्ड के साथ में, फर्स्ट थर्ड के साथ में दो है। सेकंड हमारा फोर्थ के साथ में, ये भी दो है। थर्ड हमारा जाना चाहिए फर्स्ट के साथ में और फोर्थ हमारा सेकंड के, तो हमारा आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 17 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 दिया गया है, यहाँ पे बोला गया which of the following animal does not undergo metamorphosis, यानी कौन सा ऐसा एनिमल है जहाँ पे मेटामॉर्फोसिस हमें देखने को नहीं मिलता। अर्थवॉर्म, ट्यूनिकेटा, मोथ या फिर स्टारफिश। अब मेटामेरिक सेगमेंट और मेटामॉर्फोसिस अलग अलग चीज़ है। मेटामॉर्फोसिस क्या होता है?
वो प्रोसेस जहाँ पे जो लार्वा होता है, जो इमेच्योर लार्वा होता है, वो कुछ प्रोसेस मोर देन टू या थ्री प्रोसेस के द्वारा एडल्ट के अंदर कन्वर्ट होता है, उसको बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। अब अर्थवॉर्म के अंदर कोई भी लार्वल स्टेज नहीं होती, तो यहाँ पे मेटामॉर्फोसिस नहीं होगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन है यहाँ पे does not undergo metamorphosis earthworm होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 18 है, identify the vertebrate group of animal characterised by crop and gizzard. Digestive system में क्रॉप एंड गिजार्ड किसमें मिलेगा? एम्फीबिया में, रेप्टाइल में, एवीज में, ऑस्टियो। तो यानी बर्ड्स के अंदर आपको क्रॉप एंड गिजार्ड मिलेगा, यानी एवीज के अंदर आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 19 है, which one of these animal is not a homeotherm. कौन सा एक होम्योथर्म नहीं है? मैक्रेपस, किलियोन, कैमेलस या फिर सीटाकुला। तो जो आपका किलोन होता है वो आपका रेप्टाइल में आता है, वो पोइकिलोथर्मस होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 20 है, important characteristics that hemichordate share with chordate, यानी हेमीकोडेट और कोडेट के अंदर एक कौन सा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर सेम हो सकता है? Ventral tubular nerve cord, pharyngeal with gill slit, pharynx without gill slit या फिर एब्सेंस ऑफ नोटोकॉर्ड। तो फेरेंक्स विद गिल स्लिट जो है वो आपको हेमीकोडेट एंड कोडेट दोनों में मिल सकता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 21 है, which among these is the correct combination of the aquatic mammal. हमसे मैमल पूछा गया है, ये ध्यान रहे। Dolphin, seal, trygone, whale, dolphin, seal, trygone, whale, seal या फिर सील, डॉल्फिन और ट्राइगोन। जो ट्राइगोन है वो कॉन्ड्रियोइक्थस के अंदर आता है, यानी आपका पिस्कस के अंदर आता है, और शार्क भी उसी के अंदर आती है, बट वेल, डॉल्फिन और सील जो होती है वो मैमल्स के अंदर आ जाएगी, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 22 है, which of the following represent order of horse, यानी इसमें हॉर्स का ऑर्डर कौन सा होगा? पेरिसोडेक्टाइलस, कैलस या फेरस या फिर इक्विडी। अब एक्चुअल में ये द लिविंग वर्ल्ड से आना चाहिए क्योंकि वहाँ पे ऑर्डर वगैरह स्पीसीज वगैरह का बात आती है, बट इन्होंने यहीं पर दिया हुआ है। अब जो पेरिस डक्टाइलस होता है वो आपका होता है ऑर्डर। अब जो आपकी फेरस में जो आपकी फैमिली होती है वो होती है इक्विडी, और जो आपका कैलेबस होता है वो सब स्पीसीज होती है, और जो फेरस होती है वो स्पीसीज होती है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए, क्योंकि हमसे ऑर्डर पूछा गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 23 है, in case of poriferans the spongocoel is lined with the flagellated cell called. Poriferan के अंदर जो स्पोंजोसील लाइंड होती है वो फ्लैटेंड सेल को क्या बोलते हैं? ओस्कुला, कोइनोसाइट, मेसेनकाइमल सेल या ओस्टियोकोलर सेल बोलते हैं, यानी कोइनोसाइट। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 24 है, चूज द करेक्ट स्टेटमेंट, यानी हमें करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। All mammal are viviparous, all Cyclostomata do not possess jaw and paired fins, all reptiles have three chambered heart and all Pisces have gill with covered by an operculum. तो सिंपल है, ऑल मैमल्स जो है वो विविपेरस नहीं होती है, प्लेटिपस जो होता है वो आपका ओवीपेरस होता है। नेक्स्ट हम all cyclostomata do not possess jaw, इनके पास कोई भी जा नहीं होती है और ना ही इनके पास पेयर्ड फिन्स होते हैं, पेयर्ड फिन्स नहीं होते हैं, इनके पास अनपेयर्ड फिन्स होते हैं। तो ये जो लिखा हुआ वो करेक्ट लिखा हुआ है। ऑल रेप्टाइल्स थ्री क्रोकोडाइल के पास में फोर चैम्बर्ड होता है, तो ये इनकरेक्ट हो गई। ऑल पिस्कस हैव गिल्स ही नहीं, कॉन्ट्रियोइक्थस के पास में कोई ओपरकुलम नहीं होता है, विदाउट ओपरकुलम होता है, बट ओस्टियोइक्थस के पास में होता है, बट पिस्कस के अंदर सभी नहीं होते हैं। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 25 है, Which of the following characteristics not shared by birds and mammals, यानी कौन सा ऐसा करेक्टरिस्टिक्स है जो शेयर नहीं किया जाता है बर्ड्स और मैमल्स में? Viviparity, warm blooded nature, ossified endoskeleton, breathing using lungs. अब वीवीपैरिटी नहीं शेयर किया जाता है क्योंकि बर्ड्स मोस्टली आपके ओवीपेरस होते हैं और जो मैमल्स होते हैं वो मोस्टली आपके वीवीपेरस होते हैं। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 26 है। क्वेश्चन नंबर 26 में बोला गया है which of the following characteristics features always hold true for the corresponding group of animal, हमेशा ये ट्रू होना चाहिए। ऑप्शन फर्स्ट दिया गया है possess a mouth and with an upper and lower jaw, ये बोला गया कि कोडेटा के अंदर हमेशा माउथ होगा जहाँ पे अपर एंड लोअर जा होगा। बी में बोला गया थ्री चैम्बर्ड हार्ट होंगे with one incomplete dividend word reptile में। सी में बोला गया कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होगा कॉन्ट्रिक्टिस में। डी बोला गया वीवीपेरस होगा मेमेलिया में। देखिए विदाउट अप जॉ भी हो सकता है, इन्होंने बोला mouth with jaw and upper and lower jaw. जो अगंथा होती है, जो सुपर क्लास अगंथा होती है कोडेटा के अंदर आती है, बट वहाँ पे लेक जा होते हैं। जैसे क्रोकोडाइल होता है उसमें फोर चैम्बर होते हैं, तो सभी रेप्टाइल में थ्री चैम्बर नहीं होते हैं। बट जो आपका कॉन्ट्रिक्टस होता है उसके अंदर सभी जो वो कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होते हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। मेमेलिया में जो है वो आपके ओवीपेरस भी हो सकते हैं जैसे प्लेटिपस, इसलिए नहीं है। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन नंबर 27 में बोला गया है which of the following feature is not present in the phylum Arthropoda, कौन सा ऐसा फीचर है जो फाइलम आर्थ्रोपोडा में नहीं मिलेगा? Parapodia, jointed appendages, chitinous exoskeleton या फिर मेटामेरिक सेगमेंट। तो जो आपका पैरापोडिया है वो एनालिडा में मिलता है, आर्थ्रोपोडा में नहीं मिलता, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 28 है body having meshwork of cells, internal cavities lined with food flat filtering flagellated cells and indirect development at the characteristics of phylum, यानी वहाँ पे केवल मेसवर्क ऑफ सेल्स होता है, इंटरनल कैविटी में कुछ फूड फिल्टरिंग फ्लैजिलेटेड सेल्स होते हैं और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होते हैं। कौन सी फाइलम के फीचर्स हैं? मोलुस्का के, प्रोटोजोआ के, सिलेंट्रेटा के, पोरीफेरा के। तो सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आपको पोरीफेरा के अंदर मिलती है और आपके वहाँ पे कोइनोसाइट सेल भी मिलती है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, ये फीचर है पोरीफेरा के। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो 29 है। यहाँ पे बोला गया मेटाजेनेसिस रेफर टू। अब मेटाजेनेसिस का मतलब क्या होता है? ऑप्शन ए दिया गया occurrence of a drastic change in form during the post embryonic development, presence of a segmented body and parthenogenic mode of reproduction, presence of different morphic feature या फिर alternation of generation between asexual and sexual phase of. देखिए एक आपने पढ़ा था मेटामेरिक सेगमेंट, एक आपने पढ़ा था मेटाजेनेसिस, तो यहाँ पर देखिए ये मेटाजेनेसिस है, एक आपने पढ़ा मेटामॉर्फोसिस, तो यहाँ पर ये मेटाजेनेसिस है और ये आपको मिल जाएगा कौन से फाइलम में, निडेरिया फाइलम में, जहाँ पे लिखा हुआ है कि जो निडेरिया फाइलम में मेटाजेनेसिस होता है जहाँ पे अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होती है between asexual and sexual phase of the organisation. Example भी दिया हुआ है ओबेलिया का। ओके, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन डी, मेटाजेनेसिस, मेटाजेनेसिस इसको रेफर करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 30 है ए जॉलेस फिश। यहाँ पे बोला गया कि एक जॉलेस फिश है which lay eggs in the fresh water and whose amniocentres larva after metamorphosis return to the ocean. जब वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है तो वो वापस ओशन में आ जाता है, तो वो फिश कौन सी हो सकती है? नियोमाइक्सिन, पेट्रोमाइजिन, एपेटाटेरस या फिर माइक्सिन। तो वो होती है पेट्रामाइजिन। अब देखिए ये दोनों की दोनों आपके अगंथा में आती है साइक्लोस्टोमेटा, माइक्सिन और पेट्रोमाइजिन, बट यहाँ पे आंसर आएगा आपका पेट्रोमाइजिन। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 31 है, which of the following endoparasite of humans does show viviparity, यानी कैसा एक एंडोपैरासाइट जो ह्यूमंस के अंदर मिल सकता है जहाँ पे वीवीपैरिटी वो शो करता है, यानी ओवीपैरिटी जो एग्स नहीं देता है, ऐसा कौन सा हो सकता है? ट्राइकिनेला सिपेरिलिस, एस्केरियस लम्बिरिकॉइड्स या फिर एनसाइक्लोस्टोमा ड्यूओडेनेला या फिर एंटेरोबियस वर्मिकुलेरिस। तो सिंपल है, इसका याद रख लेना आप आंसर। यहाँ पर जो आपका ट्राइकिनेला स्पाइरेकलस जो होता है वो आपका वीवीपैरिटी शो करता है ह्यूमंस के अंदर, वो एंडोपैरासाइट होता है, ये एक माइन्यूट नीमेटोड होता है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 32 है, which of the following represent the correct combination without exception. तो यहाँ पे हमें ये बताना है कि इसमें कोई भी एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पर पहला ऑप्शन बोला गया sucking and circular mouth jaws absent integument without scale and paired appendages, ये साइक्लोस्टोमेटा में। अब देखिए second and circular mouth leg जो हो सकते हैं, इंटेग्यूमेंट विदाउट स्केल भी हो सकता है, बट हमने अभी अभी पढ़ के आए थे कि यहाँ पे साइक्लोस्टोमेटा में अनपेयर्ड अपेंडेजेस होती हैं, पेयर्ड नहीं होती है, तो साइक्लोस्टोमेटा में ये गलत हो गया। नेक्स्ट है body covered with feather, skin moist and glandular fore limbs form wings lung with the air sac, Aves में। तो देखिए बॉडी कवर्ड विद फीदर्स होता है, स्किन मोस्ट नहीं होती, स्किन बिल्कुल ड्राई होती है, विदाउट ग्लैंडुलर ग्लैंड्स होते हैं बट वो बिल्कुल लास्ट में होते हैं एनल के पास में। तो ये एवीज में यहाँ पे बोला गया स्किन मोस्ट होती है, वो नहीं होती, ये भी गलत लिखा गया। ओके, हम सी ऑप्शन और डी ऑप्शन भी देख लेते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट हमारा जो सी ऑप्शन बोला गया mammary gland hair on body pinna two pair of the limbs Mammalia में। अब देखिए पिन्ना जो होता है वो एक्वेटिक मैमल्स में नहीं होता है, ये याद रखिए। तो एक्वेटिक मैमल्स में आपको पिन्ना देखने को नहीं मिलता है। डी में बोला गया माउथ वेंट्रल है, गिल्स विदाउट ओपरकुलम है, स्किन विद प्लेकोइड स्केल है, परजेशन नोटोकोड है, कॉन्ट्रैक्टस, ये बिल्कुल सही दिया गया, तो हमारा यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, इसमें कोई भी एक्सेप्शन नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 33 है, which of the following animal is not viviparous, कौन सा एक वीवीपेरस नहीं है? Platypus, whale, flying fox, civet या फिर आपका एलिफेंट। तो प्लेटिपस जो होता है वो ओवीपेरस होता है, वीवीपेरस नहीं होता, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 34 है, which of the following characteristic is mainly responsible for diversification of insect on land, यानी लैंड पे इंसेक्ट्स का डाइवर्सिफिकेशन में कौन सी चीज़ उनको हेल्प करती है? एक्सोस्केलेटन, आई, सेगमेंटेशन या फिर बायलेटरल सिमेट्री। जो उनका काइटिनियस एक्सोस्केलेटन होता है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 35 है, select the taxon mention that represent both marine and fresh water fishes, यानी कौन सी ऐसी चीज़ है जहाँ पे मेराइन और फ्रेश दोनों मिल सकती है। ऑप्शन दिए गए इकाइनोडर्म्स, टीनोफोरा, सिफेलोकोडेटा या फिर निडेरिया। तो सिंपल आप याद रखें कि जो इकाइनोडर्मेटा होता है वो एक्सक्लूसिवली मेराइन होता है, टीनोफोरा के अंदर भी यही लिखा हुआ है वो एक्सक्लूसिवली मेराइन है, सिफेलोकोडेट के अंदर भी ncert में साफ साफ लिखा है ऑल आर मेराइन, बट निडेरिया के अंदर आपको जो मेराइन और फ्रेश जो है वो दोनों मिल जाते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, जहाँ पे दोनों मेराइन और फ्रेश वाटर मिल जाते हैं।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो थर्टी सिक्स है, planaria possesses high capacity of, planaria किस चीज़ की हाई कैपेसिटी होती है? मेटामॉर्फोसिस की, रीजनरेशन की, अल्टरनेट जनरेशन या फिर बायो। तो high capacity of high regeneration की कैपेसिटी सबसे ज़्यादा होती है प्लेनेरिया के अंदर, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, a marine cartilaginous fish that can produce electric current, electric current कौन प्रोड्यूस करता है? प्रिस्टेस, टॉर्पीडो, ट्राइगोन या फिर स्कोलिडन। तो आपका टॉर्पीडो जो है वो इलेक्ट्रिक करंट पास करता है और जो स्टिंग रे जो होती है, जो ट्राइगोन होती है वो उस वहाँ पे पॉइजनस स्टिंग होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, यहाँ पे बोला गया which of the following are correctly match with the respective to the taxonomic classification, जो बिल्कुल करेक्टली मैच कौन सा है? House fly, butterfly, tsetse tsetse fly, silver fish यानी बोला गया इंसेक्टा के अंदर। स्पाइनी आंटीटर सी अर्चिन सी को बोला गया एंटी जो आपका Echinodermata. Flying fish, cuttle fish, silver fish बोला गया आपका पिस्कस के अंदर, और सेंटेपेडा, मेलीपेडे, स्पाइडर, स्कॉर्पियन बोला गया इंसेक्टा के अंदर। अब सिंपल देखिए, house fly, butterfly, tsetse tsetse fly और सिल्वर फिश आप याद रखें ये भी इंसेक्टा के अंदर आता है, ये बिल्कुल करेक्ट है। स्पाइनी आंटीटर आपका मेमेलिया के अंदर आता है, इकाइनोडर्मेटा के अंदर नहीं आता है। जो आपकी कटल फिश होती है वो आपकी मोलुस्का के अंदर आती है, याद रहे पिस्कस के अंदर नहीं आती है। जो सिंटेपेडा होता है, जो उसकी जो क्लास होती है, ओके, जो सिंटेपेडा की क्लास होती है किलोप्टा, और जो मिलेपेडा की जो क्लास होती है वो होती है डिलोप्टा। तो यहाँ पर जो इंसेक्टा के अंदर आपके स्पाइडर स्कॉर्पियन आ जाएगा, बट ये दोनों नहीं आते हैं, तो वहाँ पे हमारा जो मेन आंसर आ जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ जाएगा, वो आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, which group of animal belong to the same phylum, जो बिल्कुल सेम फाइलम से बिलोंग करते हैं। Prawn, scorpion, locust, sponge, sea anemone, starfish, malarial parasite, amoeba, mosquito, earthworm, pinworm, tapeworm. तो प्रॉन, स्कॉर्पियन और लोकोस्ट जो है वो आर्थ्रोपोडा फाइलम से बिलोंग करते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, match the item in common with those character column two and phylum class column three. तो हमें यहाँ पे वन टू थ्री तीनों सेम बताने हैं कि बिल्कुल तीनों सेम किसके अंदर हैं। बोला गया है लाइम्यूल्स में जो body covered with chitinous exoskeleton होती है और ये पिस्कस के अंदर आता है। सेकंड में बोला गया एडेम्सिया आपका रेडियल सिमेट्री और ये बोला गया कि ये पोरीफेरा के अंदर आता है। सी में बोला गया पेट्रोमाइजन है एंड एक्टोपैरासाइट हो सकता है, साइक्लोस्टोमेटा के अंदर आता है। डी बोला गया इक्थियोफिस है, टेरेस्ट्रियल है और ये रेप्टाइल्स के अंदर आ सकता है। ओके, तो सबसे पहले लाइम्यूल्स यानी किंग क्रेब वो जो आपका आर्थ्रोपोडा के अंदर आता है, काइटिनस पिस्कस के अंदर आता है। Adamsia radial symmetry Porifera, Adamsia आपका पोरीफेरा के अंदर बिल्कुल भी नहीं आता है। पेट्रोमाइजिन एक्टोपैरासाइट आपका साइक्लोस्टोमेटा, तो आंसर आपका सी आ जाएगा। इक्थियोफिस रेप्टाइल्स के अंदर नहीं आती है कहीं से कहीं तक, वो आपकी एम्फीबिया के अंदर आती है। मेन आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, जहाँ पे सभी करेक्ट दिए गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, one of the represents of phylum Arthropoda. Phylum Arthropoda में कौन सा आ सकता है? Puffer fish, flying fish, cuttle fish, silver fish. अभी बताया था इंसेक्टा के अंदर जो आपकी सिल्वर फिश आती है, तो आप ये अलग से लिख भी लेना ncert के अंदर आर्थ्रोपोडा में सिल्वर फिश आती है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो 42 है। यहाँ पे बोला गया the characteristics of class Reptilia, class Reptilia का करेक्टरिस्टिक्स बताना कि कौन सा सही है। Body covered with moist skin which is devoid of scale and the ear represent by tympanum, alimentary canal and reproductive tract open to common cloaca. B में बोला गया fresh water animal with bony endoskeleton, air bladder to regulatory buoyancy. C में बोला गया marine animal with cartilaginous endoskeleton, body covered with placoid scale. D में बोला गया body covered with dry and cornified skin, scales over the body and epidermal, they do not have the external ears. ये जो लिखा हुआ है ये रेप्टाइल्स का ही लिखा हुआ है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ये किसका लिखा हुआ है, ये आपका लिखा हुआ है एम्फीबिया के लिए, ये आपका लिखा हुआ है ओस्टियो के लिए और ये कॉन्ट्रिक्थस के लिए। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 43 है, which of the following group of animal reproduce only by sexual means. Only by sexual means से कौन सा रिप्रोड्यूस करता है, Cnidaria, Porifera, Protozoa, Ctenophora. Pure NCERT में लिखा भी हुआ है जो है आपकी टीनोफोरा में केवल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 44 है, which of the following animal is correctly match with its one characteristics and the taxon. बिल्कुल जो करेक्टली मैच कौन सा दिया गया है। ए में बोला गया मिलीपेडा में वेंट्रल नर्व कॉर्ड होता है, ये बोला गया कि एरेंगडीना में होता है। बी में बोला गया कि सी एनिमल आपके ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है, निडेरिया में होता है ये। सी बोला गया कि आपका silver fish pectoral and pelvic fins होता है, ये कोडेटा के अंदर आता है। नेक्स्ट आपका डक्टिल, डक बाइल्ड प्लेटिपस और ये ओविपेरस और मेमेलिया में, तो बिल्कुल करेक्ट कौन सा है, तो देखिए प्लेटिपस ओविपेरस भी होता है और मेमेलिया में भी आता है, तो आपका आंसर आ जाना चाहिए ऑप्शन डी, ये बिल्कुल करेक्ट दिया हुआ है। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन नंबर 45 है, shark and dog fish differ from the skates and rays because. Shark और डॉग फिश होती है वो स्केट्स एंड रेज से अलग किस तरह से हो सकती है। Gill slits are ventrally placed, head and trunk are widens considerably, या फिर सी है distinct demarcation between body and tail, या फिर डी है their pectoral fins distinctly mark off from the cylindrical bodies. तो शार्क और डॉग फिश होती है उनकी बॉडी जो राउंड होती है, बट आप स्केट्स एंड रेज होती है उनकी बिल्कुल फ्लैटेंड होती है। और यहाँ पे जो पेक्टोरल फिन्स होते हैं किनके पास में, स्केट्स एंड रेज के पास में, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, इस तरह से ये अलग होते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो 46 है। यहाँ पे पूछा गया in which of the following the genus name its two characteristic and its phylum are not correctly match whereas the remaining three are correct, यानी बिल्कुल करेक्टली कौन सी नहीं है। पहला में बोला गया body segmented Mollusca mouth with radula. अब समझिए पिल्ला के अंदर बॉडी सेगमेंटेड नहीं होती है, अनसेगमेंटेड neet 2020 के अंदर भी क्वेश्चन बोला गया था, तो ये जो है वो हमारा इनकरेक्ट हो गया, बाकी तो करेक्ट मिलनी चाहिए, बाकी हम देख भी लेते हैं। ओके, नेक्स्ट हम देख भी लेते हैं कि यहाँ पे और क्या लिखा गया। यहाँ पे लिखा गया कि जो आपकी एस्टेरियस है वो स्पाइनी स्किन्ड होती है, इकाइनोडर्मेटा के अंदर आती है, और वहाँ पे वाटर वेस्कुलर सिस्टम होता है, बिल्कुल सही है। यहाँ पे सी में बोला गया जो स्काइन होता है वहाँ पे पोर बियरिंग होते हैं और कैनल सिस्टम होता है, और यहाँ पे पोरीफेरा के अंदर आता है, बिल्कुल सही है। पेरीप्लांटा में बोला गया जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं, काइटिनस एक्सोस्केलेटन होते हैं आर्थ्रोपोडा के अंदर, यह भी बिल्कुल सही है। तो हमारा आंसर यहाँ पे आप बन जाता है ऑप्शन ए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 47 है, Which one of the following pairs of animals are similar to each other pertaining to the features stated against the तो यहाँ पे बिल्कुल जो सिमिलर होने चाहिए ईच अदर। यहाँ पे बोला गया टेरोपस एंड ओथिनो क्राइनस, ये बोला गया वीवी पेरिटी शो करता है। गार्डन लिजार्ड एंड क्रोकोडाइल जो वो थ्री चैम्बर्ड हार्ट शो करता है। एस्केरियस एंड एनसाइक्लोस्टोमेटा बोला गया कि मेटामेरिक सेगमेंट शो करता है। Sea horse and flying fish बोला गया कि ये कोल्ड ब्लडेड है। अब सबसे पहले बात करते हैं टेरोपस जो होता है वो ओविपेरस होता है। गार्डन लिजर्ड क्रोकोडाइल जो होता है उसके पास फोर चैम्बर्ड हार्ट होते हैं, थर्ड नहीं होते। एस्केरियस जो होता है वहाँ पे मेटामेरिक सेगमेंटेशन जो है वो नहीं मिलते हैं। क्यों? क्योंकि वो एस्कलमंथीज के अंदर आता है, एस्कलमंथीज में मेटामेरिक सेगमेंट नहीं होते हैं, तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा। सी हॉर्स और फ्लाइंग फिश कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ये हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 48 देख लेते हैं। Which of the following categories of animals is correctly describe with no single exception it it, यानी कोई भी एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए। फर्स्ट में बोला गया all reptile possess scales have a three chambered heart and cold blooded. B में बोला गया all bony fishes have four pair of gills and an operculum on each side. C में बोला गया all sponge are marine and have collared cells. D में बोला गया all mammals are viviparous and possess diaphragm. अब सिंपल सा समझिए, यहाँ पर हमसे पूछा गया कि कोई भी एक्सेप्शन नहीं है, ऑल मैमल्स विविपेरस नहीं, कुछ ओविपेरस भी होते हैं। ऑल स्पंजेस मेराइन नहीं होते, कुछ आपके फ्रेश वाटर भी होते हैं, एक एग्जांपल भी दिया हुआ है ncert में। ऑल बोनी फिशेज है four pairs of gill and operculum on each side, ये बिल्कुल सही है, ये हमारा आंसर आ जाएगा सी। रेप्टाइल, सभी रेप्टाइल्स के पास थ्री नहीं होते, क्रोकोडाइल में फोर चैम्बर्ड होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 49 है, what will you look for to identify the sex of the following. तो आप अगर इनका सेक्स को आइडेंटिफाई करना है तो किस चीज़ को देखोगे? Female Ascaris sharply curved posterior end. D में बोला गया है मेल फ्रॉग एक copulatory pad on the first digit of the hind limb. C में बोला गया फीमेल कॉकरोच में एनल सर्सी होते हैं। डी बोला गया male shark clasper bone on the pelvic fin. तो जो बिल्कुल करेक्टली दिया गया है वो यही दिया गया कि मेल शार्क के पास में clasper bone on the pelvic fin होते हैं, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। यहाँ पे शार्पली कर्व जो जरूरी नहीं होता है, फीमेल थोड़ी लॉन्ग होती है, ये भी याद रखें। और फीमेल में नहीं एनल सर्सी आपको एनल स्टाइल यानी जो आप मेल में मिलती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो वो 50 है, क्वेश्चन नंबर 50 में बोला गया which one of the following group of animal is correctly match with its characteristic feature without any exception. वापस वही बोला गया, बोला गया रेप्टाइल में possess three chambered heart with an incompletely divided in verticular. Chordate में बोला गया पोजेज है mouth in upper and lower jaw. Next बोला गया कॉन्ट्रिक्टस में पोजेज कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन। मेमेलिया में बोला गिव बर्थ टू यंग। मेमेल्स में आपके ओविपेरस हो सकते हैं। कॉर्डेट में जो अकंथा होता है वहाँ पे जॉ प्रेजेंट नहीं होते, बट कॉन्ट्रिक्टस जो होते हैं वहाँ पे कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 51 है, in which of the following the genus name its two character phylum correctly describe. तो यहाँ पे हमें बताना है कि फाइलम और उसके हिसाब से बिल्कुल करेक्टली कौन डिस्क्राइब किया गया। एस्केरिस में बोला गया body segmented male and female distinct, Annelida के अंदर आता है आपका। सेलमेंडर में बोला गया कि आपका tympanum represent ear, fertilization is external, amphibia के अंदर आता है। सी में बोला गया कि जो आपका टेरोपस होता है स्किन पोजेज होवर ओविपेरस मेमेलिया के अंदर आता है। और नेक्स्ट बोला गया aureolate cnidoblast organ level of organisation और आपका जो है वो सीलेंट्रेटा के अंदर आता है।
सबसे पहले बात करते हैं एस्केरियासिस की। तो एस्केरियासिस आपका एनालिडा के अंदर नहीं आता, एस्केरियासिस आपका आता है एस्केलमिन्थीस के अंदर। ओके, यहाँ पर ये पहला ही चीज़ गलत हो गया। नेक्स्ट हम सैलमेंडर की बात करते हैं, एक बार इसको रखने देते हैं। टेरोपस की बात करते हैं। टेरोपस जो होता है वो ओवीपेरस बिल्कुल भी नहीं होता, वो वीवीपेरस होता है, जो फ्लाइंग फॉक्स बोलते हैं। ओरेलिया की बात करते हैं, ओरेलिया जो है उसके पास cnidoblast, but organ system level of organisation बिल्कुल भी नहीं होता है। अब अगर अकॉर्डिंग टू हम ncert जाएं तो सैलमेंडर में tympanic represent ear, fertilization external amphibia में लिए सही लिखा हुआ है अकॉर्डिंग टू ncert. वैसे सैलमेंडर के अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, बट अकॉर्डिंग टू ncert हमें कुछ भी नहीं लिखा गया और वहाँ पे जो है एम्फीबिया के अंदर इसका एग्जाम्पल दिया गया और यही सब कुछ लिखा गया, तो इस हिसाब से हमारा आंसर बनेगा जो बनेगा बी। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो है वो 52 है। Which one of the following statement is totally wrong about the occurrence of notochord while the other three are correct? एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। It is present only in larval tail in Ascidians. It is replaced by a vertebral column in adult frog. It is absent throughout the life in human from the very beginning. It represent throughout life in Amphioxus. अब समझिए, यहाँ पर इन्होंने बोला गया कि एक इनकरेक्ट है, बाकी करेक्ट है। अब यहाँ पर देखिए, it is present throughout the life in human. अब ह्यूमन जो आते हैं वो मैमल्स में आते हैं और ncert ये बोलती है कि वहाँ पर एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर जो वो आपका होता है उसके बाद में वो कार्टिलेजिनस और बोनी वर्टिब्रल कॉलम के अंदर चेंज हो जाता है। बट यहाँ पे इन्होंने लिख दिया it is absent throughout the life in human from very beginning, तो ये गलत है, एम्ब्रियोनिक स्टेज में हो सकता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, क्योंकि ये एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 53 है, शो फोर एनिमल्स। हमें यहाँ पे फोर एनिमल्स दिए गए हैं और इनके फीचर वगैरह दिए गए हैं, तो हमें बताना है बिल्कुल करेक्ट कौन सा है। यहाँ पे बोला गया कि ए और डी जो है वो respire mainly through body wall, यानी ए ये वाली चीज़ें हैं और आपका डी जो है वो बोल रहा है कि बॉडी वॉल के थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं। सेकंड में बोला गया कि बी और सी शो रेडियल सिमेट्री, यहाँ पे बोला गया कि बी और आपका जो सी है वो रेडियल सिमेट्री शो कर सकते हैं। सी में बोला गया कि A and B have cnidoblast for self defence, यहाँ पे बोला गया कि ये और इन दोनों के पास में आपके नीडोब्लास्ट होते हैं। डी में बोला है C and D have true coelom. अब हमें यहाँ पे बताना कि क्या होता है। ए आपका प्लेटिहेलमिन्थीस के अंदर आता है, ये आपका निडेरिया के अंदर आता है, ये आपका मोलुस्का के अंदर आता है और ये आपका आर्थ्रोपोडा के अंदर आता है। Respire mainly through body walls. अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये ऐसे नहीं करता ऐसा कुछ। रेडियल सिमेट्री दोनों बी और सी रेडियल सिमेट्री, देखिए बी जो है वो आपका रेडियल सिमेट्री शो कर सकता है, बट सी एडल्ट में रेडियल सिमेट्री शो कर सकता है, बट यहाँ पर जो है वो बाईलेटरल सिमेट्री होती है, ये भी आपको पता होना चाहिए ला-, लार्वा के अंदर। तो यहाँ पर ये चीज़ तो हमारा नहीं होगी। ए और बी है हैव नीडोब्लास्ट, अब दोनों के पास नीडोब्लास्ट नहीं होता, वो बी के पास नीडोब्लास्ट होते हैं। C and D have true coelomate, ये बिल्कुल सही है, ये विदाउट एक्सेप्शन बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर भी ट्रू सिलोमेट प्रेजेंट होता है और डी जो आपका आर्थ्रोपोडा और आपका मोलस्का दोनों के पास ट्रू सिलोमेट होता है, विदाउट एक्सेप्शन बिल्कुल करेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 54 में दिया गया है, one example of animals have a single opening to the outside that's are both as mouth and and anus. Octopus में, एस्टेरिस में, एस्किडिया में या फिर फेसिकोला। फेसिकोला यानी लिवर फ्लूक्स प्लेटीहेलमिन्थीस, वहाँ पे केवल सिंगल ओपनिंग होती है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 55 है, यहाँ पे बोला गया है which one of the following statement about all the four. देखो Spongilla, leech, dolphin, penguin is correct. तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट कौन सी होनी चाहिए ये बोला गया है हमें। तो सिंपल सबसे पहले देख लेते हैं, penguin is homeothermic while the remaining three are poikilothermous. देखिए पेंगुइन होम्योथर्मस हो सकता है बट डॉल्फिन मैमल्स के अंदर आती है, वो भी तो आपकी होम्योथर्मस होगी, पोइकिलोथर्मस कहाँ होगी। Leech is a fresh water from the wild are marine, केवल लीच ही जो वही बोला गया कि फ्रेश वाटर हो सकती है, बाकी सभी जो वो मेराइन होंगे, कोई ज़रूरी नहीं है ऐसा। क्यों? क्योंकि देखिए डॉल्फिन भी आपकी फ्रेश वाटर के अंदर रह सकती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सी की, Spongilla have the special coloured cells called the choanocyte not found in the remaining three. हाँ जी, स्पोंजिला जो पोरीफेरा होता है वहाँ पे स्पोंजिला होती है और वहाँ पर जो है वो कोइनोसाइट बाकी रिमेनिंग के पास नहीं मिलेंगे। और ऑल आर बाइलेटरल सिमेट्री, ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी के पास रेडियल बाइलेटरल सिमेट्री हो, तो ये गलत लिखा, तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी। नेक्स्ट जो है वो हमारा क्वेश्चन नंबर 56 है, यहाँ पे बोला गया है in which one of the following organism its excretory organ are correctly state. Human में बोला गया कि kidney, sebaceous gland and tears gland बोला गया कि यहाँ पे ये आपके एक्सक्रीटरी होते हैं। अर्थवॉर्म में बोला गया कि यहाँ पे pharyngeal, integumentary and septal nephridia. C में बोला गया cockroach, Malpighian tubule, enteric caeca और डी में बोला गया फ्रॉग में kidney, skin and buccal epithelium जो है वो आपके एक्सक्रीटरी की तरह काम कर सकते हैं। अब जो अर्थवॉर्म होता है वहाँ पे फेरेंजियल, इंटेग्यूमेंट्री, सेप्टियल नेफ्रीडिया वगैरह जो होते हैं वो एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हो सकते हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है, बाकी एक एक्सेप्शन आपको मिल जाएगा सभी में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 57 है, crocodile and penguin are similar to whale and dog fish in which of the following feature. अब क्रोकोडाइल आपका रेप्टिलिया में आता है, पेंगुइन आपका जो है वो किसके अंदर आता है, एवीज के अंदर आता है, वेल आपका मैमल्स के अंदर आता है, डॉग फिश जो होती है वो आपकी आती है कॉन्ट्रिक्टस में। अब सब में चारों फीचर सेम होने चाहिए, कौन कौन सा हो सकता है, possess solid single standard central nerve system, lay eggs and guards them they each has, possess bony skeleton, have gill slits at some stage. अब समझिए सॉलिड नहीं होलो पहले तो होगा, सभी एग्स नहीं दे सकते, जैसे आपकी जो वेल होती है वो आपकी विविपेरस होती है। पोजेस बोनी स्केलेटन, सभी के पास बोनो नहीं होते, जैसे डॉगफिन आपका कॉन्ट्रिक्टस के अंदर आता है, but gill slit some stage पे कहीं ना कहीं सबको मिलेगी, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 58 है, which one of the following pair of animals comprise jawless fish. किसके पास जॉलेस होती है, mackerel, rohu, lamprey, hagfish, guppies, hagfish, lamprey, eels. तो लैम्प्रे और हैगफिश होती है वहाँ पे जॉलेस होती है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 59 है, which one of the following in birds indicate their reptilian ancestry. किससे हमें पता चलता है कि उनके जो इन एंसेस्टर रेप्टाइल्स हो सकते हैं। Two special chambered crop and gizzard in their digestive, eggs with calcareous cell, scales on their hind limbs या फिर फोर चैम्बर्ड हार्ट। तो वहाँ पे scales on their hind limbs से पता चलता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर जो 60, Ascaris is characterised by. Ascaris, Ascaris किसके अंदर आता है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कौन सी फाइलम में आता है, उसके कैरेक्टर बताने हैं। Presence of true coelom but absence of metamerism, presence of true coelom and metamerism, absence of true coelom but presence of metamerism, presence of neither true coelom और नॉर मेटामेरिज्म। तो देखिए एस्केरिस आता है आपका एस्केलमिन्थीज में, जहाँ पे स्यूडोसिलोमेट होते हैं वो और आपके मेटामेरिक सेगमेंट नहीं होते हैं, तो ना तो यहाँ पे ट्रू सिलोम होता है ना ही मेटामेरिज्म होता है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 61 है, Which of the following group of the three animal which correctly match with their characteristic morphological feature. Animal feature और मॉर्फोलॉजिकल फीचर बिल्कुल सही जो दिए गए हैं वही बताना है। स्कॉर्पियन, स्पाइडर, कॉकरोच में बोला गया वेंट्रल सॉलिड नर्वस सिस्टम, ये बिल्कुल सही है, वेंट्रल सॉलिड नर्वस सिस्टम आपको मिलेगा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। कॉकरोच, लोकस्ट और टीनिया में बोला गया मेटामेरिक सेगमेंट, कॉकरोच और लोकस्ट में होता है बट टीनिया में आपको मेटामेरिक सेगमेंट नहीं देखने को मिलेगा। लीवर फ्लूक आपका सी एनिमोन और सी कुकुम्बर में बायलेटरल, सी एनिमोन, सी कुकुम्बर वगैरह इकाइनोडर्मेटा वहाँ पे रेडियल में मिलती है। सेंटीपेड, प्रोन और सी अर्चिन में बोला गया जॉइंटेड अपेंडेज, सी अर्चिन में जॉइंटेड अपेंडेज वगैरह नहीं होती हैं, तो हमारा जो आंसर है वो ऑप्शन ए आ चुका है। आगे के क्वेश्चन हम सेकंड पार्ट में करेंगे, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।